दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH में। दोस्तों देखते हैं कि मार्केट में कल कहाँ मूवमेंट हो सकता है लॉजिक के साथ। चलते हैं चार्ट के ऊपर। ये हमारा निफ्टी का चार्ट है, लेकिन इसके पहले कल जो स्टॉक हमने आपको टेलीग्राम पर दिए थे उसके बारे में बात कर लेते हैं। आज सात जून है। सात जून के लिए मैंने आपको दो बाई के स्टॉक दिए थे और दो सेल के स्टॉक दिए थे। मेरे पास बहुत से लोगों के कॉल आए, सर इनको ट्रेड करने में मुश्किल हो रही है, कैसे ट्रेड करना है? तो मैं आपको बता देता हूं कि किस प्रकार से इनको ट्रेड करना है, आपको पूरा तरीके से समझा देता हूं, हो सकता है कि आप लोग समझ में आ जाए। देखिए, हम मार्केट बंद होने के बाद, आज सात तारीख है, मार्केट बंद होने के बाद स्टॉक सेलेक्ट कर रहे हैं। आजकल मार्केट में बड़ा गैप अप और बड़ा गैप डाउन हो रहा है। या तो मार्केट बड़े गैप अप से खुलता है या फिर मार्केट बड़े गैप डाउन से खुलता है। कई बार ऐसा होता है कि जो स्टॉक जिस प्राइस पे हमको मिलना चाहिए उस प्राइस पे मिलता नहीं है। तो हमारा व्यू क्या कहता है कि अगर उस प्राइस पे हमें कोई चीज़ नहीं मिल रही तो हम उसको छोड़ देंगे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अदानी की बात करते हैं, यहाँ पे मैं एक एक चीज़ आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले हम अदानी की बात करते हैं। हमने आपको दिया था ये बाईस सौ तीस पर, राइट। अब चार्ट के ऊपर चलते हैं हम लोग, चार्ट हम खोल लेते हैं अदानी का। ये अदानी का चार्ट है, इसका एक मिनट का चार्ट खोलेंगे तो आप लोगों को क्लियर होगा। इसका एक मिनट का चार्ट हम पहले खोल लेते हैं। आज तारीख सात जून है। आप क्या ट्रेड इसमें बनता है, आप ले पाए नहीं ले पाए, ये सारी डिटेल आपको समझ में आ जाएगी कि एंट्री कहाँ लेना है, कब लेना है, कैसे लेना है। अब देखिए आपको मैं समझाता हूँ। मैंने आपको क्या कहा कि अदानी को आपको बाई कहाँ करना है, बाईस सौ तीस रुपये पे। अब अगर मान लो कोई स्टॉक बाईस सौ तीस पे बाई करने के लिए सुटेबल है और आप मान के चलो कि वो स्टॉक गैप अप खुल जाता हो, बाईस सौ पचास पे खुल जाता है, तो हमने आपको बाईस सौ तीस दिया, हमारा दूसरा टारगेट बाईस सौ चवालीस है, उसके भी ऊपर खुल रहा है, तो क्या स्टॉक बाई करने लायक है? भले वो बाईस सौ पचास पर खुल के दोबारा बाईस सौ तीस पर आ जाए, लेकिन हम उस स्टॉक को बाई नहीं करेंगे। अगर कोई यहाँ पर बाईस सौ तीस है, कोई चार्ट यहाँ पर क्लोजिंग दी है, अगर कोई स्टॉक नीचे खुलता है और नीचे खुलता हुआ बाईस सौ तीस को क्रॉस कर रहा है, आप BUY कर सकते हैं। लेकिन कोई स्टॉक गैप अप खुल के और फिर नीचे 2230 तक आ रहा है, फिर भले वो ऊपर चला जाए, लेकिन इस स्टॉक को हम BUY नहीं करेंगे। तो कब आपको BUY करना है कब नहीं करना है वो आपको ध्यान रखना है। जो भी लेवल हम आपको दे रहे हैं वो आपकी आंखों के सामने, यानी कि मार्केट ओपन होने के बाद वो लेवल अगर क्रॉस कर रहा है तो ही आप BUY करेंगे, अगर नहीं कर रहा है तो आप BUY नहीं करेंगे। ठीक है, अब 2230 से यहां से ये स्टॉक रिवर्स हो गया, आप BUY नहीं करेंगे। अब इसको आप BUY कब करेंगे? इसको BUY तब करेंगे जब ये आपके आंखों के सामने मार्केट नीचे चला जाए और फिर ये 2230 कवर करे। ये 2230 को जब ये क्रॉस कर रहा होगा आपकी आंखों के सामने, तब इसको आप BUY करेंगे। गैप अप खुलने के बाद अगर ये 2230 पर आ रहा है तो आप BUY नहीं करेंगे। तो मार्केट या तो फ्लैट खुले, थोड़ा सा नीचे खुल के 2230 को ब्रेक करे, तब ही आप BUY करें। ठीक है, तो ये BUY और SELL के लिए दोनों के लिए कंडीशन है। तो ये प्रोसेस होता है जो स्टॉक मैं देता हूं उसको BUY करने के। तो देखिए मैंने 2230 पे दिया, अब चार्ट के ऊपर चलते हैं। ये 7 तारीख है, ये 9:15 की पहली कैंडल है, 1 मिनट की। अब यहां पर आप देखिएगा, यहां पर देखिएगा, ये हाई है और ये लो है। अब हमने आपसे कहा 2230 पे आप इसको BUY करिए, ये है। अब आप देखिए हाई कितना है 2224, लो कितना है 2209। क्या 2230 आया, डबल टू थ्री जीरो आया? नहीं आया, नहीं आया। इसका मतलब आप इसको BUY नहीं करेंगे। कब करेंगे? जब 2230 क्रॉस करेगा। अगली कैंडल में आया क्या? हाई देखते जाइए आप, इधर 9:16 की कैंडल में 2230 आया? नहीं आया। इस कैंडल में 2230 आया? नहीं आया। इस कैंडल में 2230 आया? नहीं आया। Double two two three point six zero नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया। इस कैंडल में नहीं आया। इस कैंडल में 2234 आया, राइट। इस कैंडल में यानी कि नौ बज के पच्चीस मिनट वाली कैंडल में double two three zero cross किया, आपकी आंखों के सामने क्रॉस किया, यहां पर आपका BUY बनता है। ठीक है, यहां पर आपका BUY बना। अब देखिए 2230 पे आपने BUY किया, मैंने स्टॉप लॉस क्या दिया आपको डबल टू टू जीरो। तो क्या डबल टू टू जीरो इस कैंडल के बाद इस कैंडल में आपने BUY किया, यहाँ कहीं आपका BUY हुआ होगा 2230 रुपये, यहाँ कहीं 2230 रुपये, यहाँ BUY हुआ। इसके बाद अब आप लो देखिए, क्या 2220 का स्टॉप लॉस हिट हुआ? अगली कैंडल में लो, अब लो इधर देखिएगा, लो क्या है, बाईस सौ अट्ठाईस है। इसमें लो क्या है, बाईस सौ पच्चीस रुपये सत्तर पैसे है। इसमें लो क्या है, बाईस सौ सत्ताईस रुपये पाँच पैसे है। इसमें लो क्या है, बाईस सौ इक्कीस रुपये पचपन पैसे। मतलब बाईस सौ तीस पे आपने बाई किया, उसके बाद जो लो बना वो बाईस सौ इक्कीस रुपये पचपन पैसे बना, यानी आपका बाईस सौ बीस रुपये का स्टॉप लॉस था, स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ। अगेन मार्केट ऊपर चला, ऊपर चलता गया, चलता गया, चलता गया। अब टारगेट देखते हैं, हमने टारगेट क्या दिया था। टारगेट आपको दिया था, आ, ये गलत लिख गया था बाईस सौ बत्तीस, कोई बात नहीं, लेकिन बाईस सौ चवालीस का टारगेट था हमारा मेन टारगेट। तो बाईस सौ चवालीस क्या आया देखिए, इसी में बाईस सौ सैंतालीस पॉइंट नाइन फाइव क्रॉस कर गया, ठीक है। बाईस सौ चौवन रुपये तक ये स्टॉक गया है, चौवन रुपये सत्तर पैसे तक, यानी आपको टारगेट मिला। तो इस तरह आपको ट्रेड करना है। तो ये ट्रेड हमारा पूरी तरह से सक्सेसफुल रहा और हमारा टारगेट अचीव हुआ। अब दूसरा स्टॉक हमने क्या दिया था आपको, दूसरा स्टॉक दिया था आईसीआईसीआई प्रूली, पाँच सौ छियासठ रुपये पच्चीस पैसे पे आपको बाई करना था, राइट। तो देखें क्या पाँच सौ छियासठ रुपये पच्चीस पैसे पे आईसीआईसीआई प्रूली आया। ये एक ही मिनट का चार्ट है, सात तारीख, ये है सात तारीख, ठीक है। अब आपको कहाँ देखना है मैं आपको बता देता हूँ। ये हाई है और ये लो है, इस जगह देखना है। 566.25 पे हमने आपको बाय दिया था। ये नौ पंद्रह की पहली कैंडल है, नौ पंद्रह की ये पहली कैंडल है, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा था कि two, five sixty six point two five पे बाई करना है। ये नौ पंद्रह की कैंडल है, यहाँ पर हाई देखिएगा, इस कैंडल का हाई कितना है, फाइव सिक्सटी सिक्स। क्या five sixty six point two five मिला आपको? नहीं मिला, बाई नहीं बनता। इसके बाद मार्केट नीचे आ गया, फिर अगेन ये कैंडल हाई बनाया five sixty five point ninety five, क्या इसने हाई तोड़ा? नहीं तोड़ा। Five sixty six point two five नहीं गया, तो हमारा क्या यहाँ पर ट्रेड बनता? नहीं बनता। इसके बाद आप आ जाइए, मार्केट अगेन नीचे गया, फिर ये इस कैंडल पर हाई बनाया इसने five sixty five point six five, क्या five sixty six point two five गया? नहीं गया। इस वाली कैंडल ने क्या five sixty six point two five गया? नहीं गया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा ये ट्रेड एक्टिवेट नहीं हुआ। अगर ट्रेड एक्टिवेट नहीं हुआ तो हम ट्रेड नहीं लेंगे। तो ये दूसरा ट्रेड था हमारा जो कॉल एक्टिवेट हुई ही नहीं। अब बात करते हैं तीसरे ट्रेड की। कॉल पाल को आपको सेल करना था पंद्रह सौ इकतीस रुपये पे। अब हम देखते हैं कॉल पाल के चार्ट पे चलते हैं। ये कॉल पाल का चार्ट है, मॉर्निंग में ये चार्ट है, हमने सेल आपको बोला पंद्रह सौ इकतीस रुपये पे, राइट। ये पहली हमारी कैंडल है, इसको भी मैं सही ढंग से लिख दूं तो आपको दिखाई देगा कि कहाँ आपको देखना है। ये हाई है, ये लो है। पंद्रह सौ इकतीस रुपये पे आपको सेल करना था। ये नौ पंद्रह की एक मिनट की कैंडल है, हाई पंद्रह सौ तीस है। बहुत ही कम लोग ऐसे होंगे जो नौ, नौ बज के पंद्रह मिनट और एक सेकंड पे ट्रेड मार दें और वो ट्रेड उनको मिल जाए। तो नौ पंद्रह सौ तीस पे वो ट्रेड आपको मिलता। मैंने पंद्रह सौ इकतीस पर आपको बोला था इसको ट्रेड को लिया जा सकता था, लेकिन हर व्यक्ति इस ट्रेड को नहीं ले पाता। तो क्या हुआ, ये ट्रेड एक्टिवेट हुई क्या? नहीं हुई। अब आगे देखिए, यहाँ पर कितना है, पंद्रह सौ अठारह। हमारा टारगेट क्या था? हमारा टारगेट था पंद्रह सौ बाईस और पंद्रह सौ पंद्रह। जब टारगेट हमारा पहली कुछ कैंडल में ही अचीव हो गया, यानी कि हमारे ट्रेड लेने के पहले ही मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने वो टारगेट पर पहुंच गया, तो क्या हमारा ट्रेड बनता है? अब हमारा ट्रेड कब बनेगा? जब मार्केट नीचे से ऊपर की तरफ पंद्रह सौ इकतीस क्रॉस करे और दोबारा पंद्रह सौ इकतीस को नीचे की तरफ ब्रेक करे। पूरे दिन भर में मार्केट ने कहीं पर भी पंद्रह सौ इकतीस नहीं आया, तो क्या हमारा ट्रेड बना? नहीं बना, यानी कॉल एक्टिवेट नहीं हुई। तीसरा स्टॉक हो गया। चौथा स्टॉक था हमारा आईसीआईसीआई जीआई, इसको इलेवन नाइन्टी सेवन पर हमको सेल करना था। तो भले ये टारगेट हमारे अचीव हुए, लेकिन मैं नहीं मानता कि टारगेट अचीव हुए, क्योंकि आपको ट्रेड मिला ही नहीं। ये भी टारगेट अचीव हुआ, ये टारगेट अचीव नहीं हुआ, ये टारगेट आपको अचीव हुआ। अब इसमें देखते हैं कि क्या हुआ। आईसीआईसीआई जीआई ग्यारह सौ संतानवे रुपये पे आपको सेल करना था। चार्ट के ऊपर चलते हैं, ये चलिए सात तारीख ये है, ये सात तारीख नौ पंद्रह की कैंडल ये है, ठीक है। हमारा कहाँ पर ट्रेड हमको लेना था, वन वन नाइन सेवन पर हमको सेल करना था। ये एक मिनट की कैंडल है, इसका हाई और लो आपको अभी नहीं दिख रहा होगा, मैं स्पष्ट कर दूं इसको तो दिखने लगेगा आप। अब हाई आपको यहाँ देखना है, लो आपको यहाँ देखना है।
ठीक है, मार्केट ने कल क्लोजिंग दी थी ग्यारह सौ अंठानवे के आसपास, वन वन नाइन एट पॉइंट या बारह सौ के आसपास कल कहीं क्लोजिंग दी थी स्टॉक। अब हमको सेल करना था वन वन नाइन सेवन, तो मैक्सिमम हमको प्रॉफिट कब मिलता? अगर ये स्टॉक जहां पर इसने क्लोजिंग दी थी इसी के आसपास या गे-, अ, थोड़ा सा ऊपर ये, अ, ओपन होता और इस ग्यारह सौ संतानवे को इस जगह ब्रेक करता, तब ये ट्रेड हमको मिलती और हमको एक अच्छा प्रॉफिट देती। लेकिन मार्केट ने पहली कैंडल में ही इतना बड़ा गैप डाउन दे दिया। जब इतना बड़ा गैप डाउन दे दिया, क्या इलेवन नाइन्टी सेवन इसमें आया? चेक कर लेते हैं। ये हाई जरूर दिखा रहा है इलेवन नाइन्टी सिक्स पॉइंट नाइन फाइव, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप में से कोई ऐसा होगा कि मार्केट जहां पर ओ-, अ, हाई दिखाया वहां पर आप ट्रेड कर पाओगे। अगर आप गौर करो तो ये देखो, ये ओपन प्राइस है। ओपन होने के बाद कुछ सेकंड के लिए मार्केट हमारे उस प्राइस पे आया था जहां पर मार्केट ने उस लेवल को छुआ जहां से हमें इसे सेल करना था। आप देखिए ओपन क्या दिखा रहा है वन वन नाइन जीरो, हाई क्या दिखा रहा है वन वन नाइन सिक्स पॉइंट नाइन फाइव, यानी ओपन होने के बाद मार्केट ग्यारह सौ संतानवे रुपए के आसपास गया। लेकिन क्या आप सेल कर पाए? जिन्होंने किया उनको तो पूरा टारगेट मिला होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि सौ में से पांच परसेंट लोग ही इस तरह का ट्रेड ले पाते हैं, नाइन्टी फाइव परसेंट लोग नहीं ले पाते। अच्छा, हमारा टारगेट क्या था? हमारा टारगेट था वन वन एट फोर का, और स्टॉक कहाँ तक आया? स्टॉक आया वन वन सिक्स वन तक का। यानी कि मार्केट ने हमारे टारगेट सारे अचीव किए, लेकिन ट्रेड केवल कुछ लोग ही ले पाए। फिर भी चूंकि पांच परसेंट लोग ट्रेड ले पाए और नाइन्टी फाइव परसेंट लोग नहीं, नहीं ले पाए, इसलिए हम इसको यही कहेंगे कि कॉल एक्टिवेट नहीं हुआ, टारगेट हमारा पहली ही कैंडल में आ गया। तो एक टारगेट अचीव हुआ, वो जो था अदानी का था, अदानी का टारगेट अचीव हुआ। अदानी हमको नौ बज के पच्चीस मिनट पे बाई हमारा दिया और उसके बाद टारगेट अचीव किया। बाकी तीन टारगेट अचीव नहीं हुए। ये अचीव ना होने का केवल एक ही कारण है, ये तीनों स्टॉक में टारगेट तो अचीव हुआ, इसमें भी हुआ, इसमें भी हुआ, लेकिन जब किसी ने ट्रेड लिया ही नहीं तो मैं बिल्कुल क्लेम नहीं करूंगा कि टारगेट आप लोगों को मिल गए। मैं यही कहूंगा कि ये कॉल एक्टिवेट नहीं हुई। और कॉल एक्टिवेट ना होने का कारण क्या था? मार्केट बड़ा गैप डाउन या बड़ा गैप अप खुलता है तो स्टॉक में हमको ट्रेड नहीं मिलता।
अच्छा, दिक्कत क्या है मेरे साथ, मैं इस समय कंप्यूटर पे मार्केट आवर्स में बैठ नहीं रहा हूँ। आने वाले समय में मैं फ्री हो जाऊंगा तो कंप्यूटर में मार्केट आवर्स में बैठूंगा, तो आप लोगों को लाइव मार्केट में भी ट्रेड देने की कोशिश करूंगा। अभी मैं खुद का ट्रेड भी नहीं कर रहा हूं, अभी मैं केवल तीन ट्रेड हैंडल करता हूं, तीन ट्रेड हैंडल करता हूं जो एक एक करोड़ रुपए के हैं, एक इसमें से पचास लाख का है। मैं केवल तीन ट्रेड हैंडल कर, तीन अकाउंट हैंडल कर रहा हूं, क्योंकि मैं खुद का ट्रेड नहीं कर पा रहा हूं, समय नहीं मिलने की वजह से मैं कंप्यूटर पे कम बैठ पा रहा हूं। और ये जो हैं बहुत मेरे नियर एंड डियर लोग हैं जिनका मैं अकाउंट हैंडल कर रहा हूं। मेरे पास बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आती है कि सर आप मेरा अकाउंट हैंडल कर लीजिए, तो मैं हो सकता है कि नेक्स्ट टाइम अकाउंट हैंडल करने की कोशिश करूं, लेकिन कोई भी अकाउंट पचास लाख से कम बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जिसके पास फिफ्टी लाख रुपीस अकाउंट में है उन लोगों का अकाउंट हैंडल करने के बारे में मैं सोच सकता हूं। तो इसके बारे में जब भी ऐसा कुछ होगा, इन अकाउंट के अलावा अगर अकाउंट हैंडल कर पाया मैं तो डेफिनेटली मैं आप लोगों को बताऊं। तो ये थे स्टॉक। अब लगे हाथ पहले चार स्टॉक की बात कर लेते हैं, फिर निफ्टी और बैंक निफ्टी की बात करते हैं। इसको हम पंद्रह मिनट के चार्ट पर ले आते हैं। आपको कौन से स्टॉक ट्रेड करना है, इसको हटा देते हैं, ये हटा देते हैं, ये हटा देते हैं, ये हटा देते हैं। कल के लिए एल्केम ये स्टॉक है। ये स्टॉक जैसा कि आप देख रहे हैं वही डब्ल्यू पैटर्न बना के कहां से आया मार्केट, यहां से आया, तो कम से कम यहां तक तो जाना चाहिए। इस स्टॉक में कल बाइंग बन सकता है एल्केम लेबोरेटरी में। किधर आपको बाई करना है टेलीग्राम पर मैं बता दूंगा आपको। दूसरा स्टॉक है इंडस टावर। इसकी अगर हम बात करें तो इंडस टावर में भी एक यहाँ पर गैप डाउन मार्केट ओपन हुआ था, उसके बाद अगेन इसमें बाइंग आई। बाइंग आने के बाद इसको मैं आपको और अच्छी तरह समझा पाऊंगा अगर मैं इसको डेली चार्ट पे कन्वर्ट कर दूं, आप और अच्छी तरह समझ पाएंगे। ये देखिए, ये मार्केट का एक सपोर्ट जोन था पहले। मार्केट इस सपोर्ट जोन को ब्रेक किया, यहां पर इसका एक रेजिस्टेंस था, इस रेजिस्टेंस को लेकर मार्केट अगेन नीचे गया और अब इस सपोर्ट जोन के ऊपर ये कंसोलिडेट कर रहा है।
जब भी कोई स्टॉक नीचे से ऊपर आता है और किसी सपोर्ट जोन या रेजिस्टेंस जोन के पास अगर कंसोलिडेट करता है तो उसके ब्रेकआउट होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो कल ये स्टॉक ब्रेकआउट दे सकता है। किस लेवल पर BUY करना है TELEGRAM CHANNEL पर मैं दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के DISCRIPTION में दे दिया। अब बात करते हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर की। ये मेरा पहले का कुछ था, इसको मैं डिलीट कर देता हूं। हिंदुस्तान यूनिलीवर बहुत अच्छा पैटर्न बनाया है। ये देखिए, मैं आपसे डेली टाइम फ्रेम पर बात कर रहा हूं। मार्केट ने यहां पर डबल बॉटम बनाया था, डब्लू पैटर्न भी बनाया था। डब्लू पैटर्न बना के ये मार्केट ऊपर निकला था, उसके बाद कंसोलिडेट किया, अगेन मार्केट गैप अप हुआ, उसके बाद फिर उसी रेंज में फंस गया। इसके बाद इसने इस रेंज को भी ब्रेक किया और अगेन एक एम पैटर्न है, इसको बनाकर ये स्टॉक नीचे आ रहा है। तो ये स्टॉक उस जगह आ गया जहां पर पहले इसका सपोर्ट हुआ करता था। अगर इस स्टॉक को नीचे जाना है तो यहीं से जाएगा या फिर ये यहां से ऊपर उठ जाएगा। तो अगर नीचे जाता है तो इसमें एक हमें बहुत अच्छा सेल मिलेगा जो लगभग लगभग 2100 लेवल तक ले जा सकता है, यानी यहां से भी 100 पॉइंट नीचे। तो किस जगह आपको इसको सेल करना है वो TELEGRAM CHANNEL पर मैं बता दूंगा। चौथा स्टॉक सेलिंग के लिए है एलटी। इस स्टॉक को अगर आप गौर करेंगे तो ये स्टॉक भी अपने सपोर्ट जोन के आसपास खड़ा है। अगर इसको ऊपर जाना है तो यहीं से ऊपर जाएगा, लेकिन अगर इसने इसको ब्रेक किया तो ये 1500 लेवल तक भी आ सकता है। तो इसको भी कल हम सेल करेंगे। किस जगह सेल करेंगे टेलीग्राम पर मैं दे दूंगा। चलिए अब बात कर लेते हैं निफ्टी की। थोड़ा वीडियो बड़ा हो गया लेकिन आपको समझाना था, क्योंकि आपने समझाना इसलिए आपको ज़रूरी था क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे लोगों के मेरे पास मैसेज आ रहे थे कि सर कैसे ट्रेड करना है वो मुझको पता नहीं है। अब देखिए निफ्टी में देखिए क्या हुआ। निफ्टी में कल वाले वीडियो को जिसने नहीं देखा हो मैं आई बटन में वो वीडियो दे दूंगा, आप देखिए परफेक्ट परफेक्ट वही लेवल से मार्केट चल रहा है जो मैंने आपको बताया था। कल मैंने साफ-साफ शब्दों में कहा था आपको सेल कहाँ करना है। मैंने कहा था इसके नीचे सेल करना है और ऊपर सोलह छह सौ पच्चीस दिया था उसके नीचे सेल करना है। मार्केट बड़ा गैप डाउन खुला, बड़ा गैप डाउन खुलने के बाद मेरा लेवल क्या था 16,483। मैंने कहा था इसको ब्रेक करेगा तो 16,438 तक जरूर आएगा। मार्केट इस लेवल तक आया। ये मैंने सपोर्ट अभी डाले हैं, मार्केट इसके बाद इस लेवल तक गया और इस लेवल के बाद फिर मार्केट पूरे दिन भर कंसोलिडेट करता रहा। अब नेक्स्ट डे कल अगर ये मार्केट इसको ब्रेक करता है, कल देख ध्यान दीजिएगा पॉलिसी भी है, कल पॉलिसी भी आ रही है, तो मार्केट 11 बजे तक तो लगभग कुछ नहीं करेगा, मार्केट में मूवमेंट आएगा। अगर पॉलिसी का टाइम मैंने देखा नहीं, कभी 10 बजे रहता है तो देख लेना पॉलिसी का टाइम क्या है। अगर 10 बजे है तो मार्केट में जो रिएक्शन आएगा वो 10 बजे के बाद आएगा। अगर पॉलिसी का टाइम 11 बजे है तो मार्केट में जो रिएक्शन आएगा वो 11 बजे तक आएगा। तो कल कोशिश करिएगा कि आप ट्रेड 11 बजे के बाद लें तो बेटर होगा, या फिर आप 10 बजे ट्रेड लें तो 11 बजे तक जो भी पोजीशन है आपकी उससे आप एग्जिट कर जाएं, क्योंकि मार्केट में एक डायरेक्शन मिलेगा मार्केट को पॉलिसी आने के बाद, वो चाहे अपसाइड डायरेक्शन हो या फिर डाउनसाइड डायरेक्शन हो। वैसे जब भी पॉलिसी आती है तो 90% मार्केट के मार्केट उसको अगेंस्ट लेता है, यानी कि मार्केट हमेशा गिरता है 90% केसेस में, लेकिन 10% केसेस में मार्केट ऊपर भी जाता है। तो आपको नहीं पता कि मार्केट नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा, तो आप मार्केट में पॉलिसी आने के बाद ट्रेड बनाइएगा। तो आप यहाँ पर बाई कहाँ करेंगे, आप बाई करेंगे 16,438 के ऊपर। अगर मार्केट सस्टेन करता है तो यहाँ पर आप बाई करेंगे। एसएल आपको छोटा सा दूंगा, 16,430 का एसएल लगाइएगा और जो टारगेट है वो 16,483 और 16,540, ये दो लेवल के लिए आप कल ट्रेड ले सकते हैं। ठीक है, अब बात आती है सेल कहाँ करना है। हो सकता है कि मार्केट गैप अप खुल जाए, गैप अप के बाद अगर मार्केट 438 लेवल को क्रॉस करता है तो आप इसी लेवल को मान के चलिए 16,438 के नीचे आपको सेल करना है। एसएल जो रहेगा वो 16,480 का रहेगा और जो टारगेट रहेगा आपका वो 16,365 और 16,300, ये टारगेट रहेंगे आपके पास। तो एक बाई का सिनारियो हो गया, एक सेल का सिनारियो हो गया। अब बात करते हैं और आगे की। तो मार्केट को आप अगर समझ गए तो बिल्कुल भी आपको दिक्कत होने वाली नहीं है। बाई की पहली कंडीशन, सेल की पहली पहली कंडीशन। अब बाई की दूसरी कंडीशन मैं आपको बताऊं। सपोज करो कि मार्केट गैप डाउन खुलता है कल, और गैप डाउन खुलने के बाद 16,365 को ऊपर की तरफ ब्रेक करता है, तो आप बाई करेंगे 16,335 के ऊपर बाई करेंगे। एसएल रहेगा आपका 16,300 का और जो टारगेट निकल के आएगा वो 16,430 और 16,540, ये दो टारगेट आपके निकल के आए। ये दूसरी कंडीशन। और दूसरी कंडीशन सेल की क्या होगी वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर मार्केट यहीं कहीं ओपन होता है और 16,365 को ब्रेक करता है तो आप सेल करेंगे, कहाँ पर करेंगे, 16,365 के नीचे सेल करेंगे, इसके नीचे सेल करेंगे। स्टॉप लॉस क्या करेंगे, स्टॉप लॉस रखेंगे आप 16,400 का, और जो टारगेट निकल के आएगा वो 16,300 और 16,226 का टारगेट निकल के। तो चार कंडीशन हैं, इन चारों कंडीशन में जो भी कंडीशन आपको कल मार्केट में लगे उसके अकॉर्डिंग ट्रेड लिया जा सकता है। बात करते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी जैसा कि मार्केट गैप डाउन खुला था तो ये भी गैप डाउन खुला, लेकिन ये मार्केट पूरे दिन पूरे दिन जहां पर इसने पहली कैंडल का लो बनाया खूब घाम के मार्केट ने वहीं पर क्लोजिंग दे दी। ठीक है, अब आप यहां पर अगर आप देखें तो इसमें बाई कहां बनेगा, यहां से मार्केट गिरा था, ये एक ट्रेंड लाइन आ रही है। ठीक है, मार्केट कल अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो आप बाई करेंगे। स्टॉप लॉस जो आज का लो है उसको रख देंगे, यानी आज की जो क्लोजिंग है, जैसे यहाँ पे दिखा रहा है क्लोजिंग क्या दिखा रहा है 34,996, तो आप 35,000 से ले लीजिए राउंड फिगर में। 35,000 का स्टॉप लॉस लेकर आप इसे बाई करेंगे। पहला टारगेट रहेगा 35,282, दूसरा टारगेट रहेगा 35,511 का। सेल कहाँ करेंगे, सेल करेंगे आप 34,800 के नीचे। कल के वीडियो में मैंने आपको बहुत कहा था कि अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है तो ये 34,800 के आसपास से घूमेगा, और ठीक वैसे ही हुआ, 34,800 से घूमा है मार्केट और ये ऊपर की तरफ गया है और 34,996, लगभग लगभग 200 पॉइंट आपको दिए हैं जहां पर मैंने आपको बाई करने के लिए बोला था। कोई बात नहीं, आप धीरे धीरे सीख रहे हैं, मेरा काम ही है कि आपको मैं सिखाऊं। तो कल ट्रेड कहाँ बनता है, कल ट्रेड बनता है 34,807 के नीचे। अगर कल मार्केट 34,800 को ब्रेक करता है तो आप 34,363 और बीच में एक लेवल है 34,580 का, तो अगर 804 को ब्रेक करता है तो आप 580 तक के लिए वेट कर सकते हो या फिर 34,363 के।
तो दोस्तों मैंने बहुत अच्छी तरह, समय जरूर लगा इस वीडियो में, आपको पूरी चीज़ें समझाने की कोशिश की है। और जो मैं इस पे देता हूँ, अभी मैंने कुछ भी नहीं दिया है, आप देख सकते हैं <coughs> उन स्टॉक को कहाँ बाई और सेल करना है उसको मैं अभी समय मिलते ही दे दूंगा। इसके अलावा मेरा एडजस्टमेंट, ऑप्शन एडजस्टमेंट का बैच स्टार्ट हो रहा है 18 तारीख से। इसमें मैं आपको एडजस्टमेंट बताता हूं जिससे आपको लॉस ना हो। और उसके अलावा जिनके पास पैसा कम है या जिनके पास समय नहीं है वो चाहें तो इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। आपके अकाउंट में 1.5 से 2 लाख रुपए होने चाहिए। इसमें हम जनरली ऑप्शन में ही ट्रेड करते हैं और हमारा टारगेट रहता है पूरे महीने का 5 से 10% का रिटर्न। लेकिन जैसा हमने कहा मार्केट वोलेटाइल होता है, गारंटी किसी भी चीज़ की नहीं होती है, 5 से 10% रिटर्न आ भी सकता है या जा भी सकता है। अगर आप ज्वाइन करना चाहें, सीखना चाहें तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। कि कैसे सीखने का कारण क्या होगा, सीखने का मतलब यह है कि आप बिना लॉस किए या तो ए, हमारे ट्रेड में प्रॉफिट होगा या लॉस ना होगा या ना के बराबर होगा, कैसे आप ट्रेड ले सकते हैं। ज्वाइन करना चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। ये बैच हमारा 16 जून से स्टार्ट होगा जो 15 जुलाई तक चलेगा, एक महीने के लिए। तो उसके लिए आप अपना नाम, मोबाइल नंबर, सिटी और ईमेल इस नंबर पर मुझे WhatsApp कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।